बिग बोस 15 में टिकेट टू फिनाले म्यूजियम टास्क में देवलीना और अभी जीत के बीच हुए इंसिडेन का अभी जीत कल रात से घर में मौझूद हर एक कंटेस्टेंट को एक्स्प्लेनेशन दे रहे हैं जहां आज सुबे rep फीड में अभी जीत उमर को बिठा के कहते है की उंजये इस घर में 19 दिन हो गए और सबसे जादा क्लोज में किसके हूं बता जहां उमर केटे है प्रतीक और देवो के जिस पेविजीत कहते है नहीं सबसे ज्यादा वक्त मैंने देवो के साथ बिताया है फ हम दोनों ने दोस्ती में एक दूसरे को एक वादा किया था कि अगर एक दूसरे से अगर जगड़ा होता है या फिर कोई तकलीफ तो हम सब के सामने बवाल खड़ा नहीं करेंगे एक दूसरे से अकेले में बात करेंगे लेकिन उसने वो वादा तोड़ते हुए मुझे धोका दिया है जब मेरा कोई मज़ाग उसे पसंद नहीं आया तो उसे मुझे अकेले में बताना चाहिए था ना ही सब के सामने कल अगर सलमान सर के सामने ये बात निकलती है तो तू मेरा साथ देना देवो ने मेरी हर तकलीफ में मेरा साथ दिया है चाहे वो जेंड स्ट्रोयलेट वाला मुद्दा हो या फिर राजीव को पूरे मर्द वाली बात कहना उसे मामा की लड़की बोला है तो मैं उसके साथ मज़ाग कर सकता हूँ लेकिन उसने जो सारे घर के सामने मेरा मुद्दा बनाया है वो गलत बात है रश्मी को पूरी बात समझा कि अभी जीत अपनी ज घर में बच गया तो फिर मैं उसे कभी बात नहीं करूँगा तुम सिर्फ मुझे इतना कह दो कि तुम वीकेंड पे मेरा साथ दोगे और हो सके तो हम दोनों की सूला करा दो तो वीकेंड पे ये बात उठे ही नहीं तभी रितेश और अभी जीत में बहुत बड़ी बहस होत है और बाकी घर वाले आके उन्हें शान्त करते हैं फिर कराना के उमर से कहते हैं कि ये रितेश की प्लैनिंग है कि कल ये मुद्दा उठा कि अभी जीत को एविक करवा के खुद बच जाए